दोस्तों नमस्कार, E and I Guru channel में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम MCB के connection के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि MCB के connection कैसे किए जाते हैं और MCB के connection करते वक्त आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है।
यहाँ पर टोटल पाँच MCB दिख रही है। इन पांचों MCB को हमने MCB box से बाहर निकाल लिया है। जैसा कि आपके घरों में भी इस तरह का MCB box होता है और उस MCB box के अंदर अलग अलग रेटिंग की बहुत सारी MCB लगी होती है। यहाँ पर दोस्तों हमने टोटल पाँच MCB यूज करी है। इनमें सबसे पहले एक बत्तीस एम्पियर की MCB लगाई है, उसके बाद हमने सोलह एम्पियर की दो MCB लगाई है और दस एम्पियर की दो MCB लगाई है। जैसा कि यहाँ पर हमने अलग अलग रेटिंग की MCB यूज करी है। अलग अलग रेटिंग की MCB इसीलिए लगाई जाती है क्योंकि हमारे घर में जो लोड होता है वह डिफरेंट डिफरेंट होता है। जैसा कि हमारे घर में जो लाइटिंग लोड होता है वह बहुत ही कम होता है, तो उसके लिए यहाँ पर हमने दस एम्पियर की MCB यूज करी है। और हमारे घर में जो गीजर हीटर लगे होते हैं उनका लोड काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उसके लिए यहाँ पर हमने सोलह एम्पियर की MCB यूज करी है। यहाँ पर हमने सोलह एम्पियर की दो MCB और दस एम्पियर की दो MCB ली है। मान लीजिए कि आपके घर में दो कमरे हैं, तो उन दो कमरों में अलग अलग लाइटिंग डिवाइड करने के लिए हमने सोलह एम्पियर की दो MCB और दस एम्पियर की दो MCB ली है। दोनों कमरों में अलग अलग लाइटिंग डिवाइड करने का रीज़न यह होता है कि यदि किसी एक कमरे के अंदर लाइटिंग की दिक्कत आती है तो दूसरे कमरे की लाइट बंद ना हो जाए, उसके लिए हम दोनों कमरों को अलग अलग डिवाइड करते हैं। यहाँ पर हमने बत्तीस एम्पियर की एक मेन MCB ली है। इस MCB के द्वारा हम सोलह एम्पियर की एमसीबीज़ और दस एम्पियर की MCB पर पावर सप्लाई देंगे। अब हम इसके connection कर लेते हैं। connection करने के लिए यहाँ पर हमने बत्तीस एम्पियर की जो MCB ली है वह हमारी मेन MCB है। हमारे घर में जो एनर्जी मीटर से वायर आता है उस एनर्जी मीटर के वायर को हमें इस MCB के इस पॉइंट पर कनेक्ट करना है। आप चाहें तो इस पॉइंट पर भी वायर को कनेक्ट कर सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब यहाँ पर ब्लैक और रेड कलर के दो वायर हैं और ब्लैक और रेड कलर के जो वायर है वह हमारे एनर्जी मीटर से आए हैं। तो रेड वाले वायर को हम इस तरफ लगाएंगे और ब्लैक वाले वायर को इस तरफ लगाएंगे। आप चाहे तो रेड वाले वायर को इस तरफ भी लगा सकते हैं और ब्लैक वाले वायर को इस तरफ भी लगा सकते हैं। अब हमने मेन MCB की इनकमिंग पे ब्लैक और रेड कलर के वायर को कनेक्ट कर लिया है। अब इस MCB की जो आउटगोइंग है, जो ऊपर वाले पॉइंट हैं, वहाँ से हम फेज को दूसरी MCB तक लेके जाएंगे। उस फेज को ले जाने के लिए हमने यहाँ पर छोटे छोटे वायर का यूज किया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने रेड कलर के वायर यूज किए हैं। हमें इस रेड कलर के वायर के द्वारा इस मेन MCB से फेज को उठाकर जो दूसरी MCB है उन पर लेके जाना है। यहाँ पर हमने सोलह एम्पियर और दस एम्पियर की जो MCB ली है उन पर हम इन वायर के द्वारा लूपिंग करेंगे।
जैसा कि हमने यहाँ पर मेन MCB पर वायर को लगा दिया है और वहाँ से वायर को उठाकर हम सोलह एम्पियर की MCB पर लगा देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं सोलह एम्पियर की MCB पर हमने वायर को लगा दिया है। अब सोलह एम्पियर से हम फेज को उठाएंगे और दूसरे सोलह एम्पियर की जो MCB है उस पर कनेक्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से हम चारों MCB को लूपिंग कर लेंगे। यहाँ पर जो मैंने वायर यूज किए हैं यह बहुत ही कम रेटिंग के यूज किए हैं। आप यदि घर में वायरिंग करते हैं तो घर का लोड पता करके और उसके अकॉर्डिंग ही वायर का यूज करें। इस पर मैंने अलग से एक वीडियो भी बनाया है कि कितने रेटिंग का वायर यूज करना चाहिए, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। और वीडियो का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप पता कर सकते हैं कि कितने रेटिंग का वायर आपको घर में लगाना चाहिए। यहाँ पर जो मैं वीडियो बनाया है मैंने केवल समझाने के लिए बनाया है, इसलिए मैंने कम रेटिंग का वायर लगा दिया है। अब हमने इस तरीके से चारों MCB पे लूपिंग कर दी है।
अब हमें मेन MCB के यहाँ पर न्यूट्रल को लगाना है। न्यूट्रल को लगाने के लिए हमने ब्लैक कलर के वायर का यूज किया है। जैसा कि यहाँ पर नीचे की साइड जहाँ पर न्यूट्रल लगा है उसी के सामने हमें इस पॉइंट पर ब्लैक वाले वायर को कनेक्ट करना होगा। इसे हम न्यूट्रल वायर कहेंगे। यहाँ पर हमने न्यूट्रल वाले वायर को कनेक्ट कर लिया है। अभी हम न्यूट्रल वाले वायर को ओपन ही छोड़ेंगे। यहाँ पर हमने दो स्विच बोर्ड लिए हैं। हमारे घर में भी कुछ इसी तरह के स्विच बोर्ड लगे होते हैं। एक स्विच बोर्ड जो है हमारी लाइटिंग सप्लाई के लिए यूज़ होता है और दूसरा स्विच बोर्ड जो है हमारी पावर सप्लाई के लिए यूज होता है। जैसा कि यहाँ पर आप जो बड़ा वाला स्विच बोर्ड देख रहे हैं वह यहाँ पर लाइटिंग सप्लाई के लिए है और जो छोटा वाला स्विच बोर्ड है वह पावर सप्लाई के लिए है। तो पावर सप्लाई के लिए जो स्विच बोर्ड है उसको हम सोलह एम्पियर की MCB से कनेक्ट करेंगे और जो लाइटिंग के लिए स्विच बोर्ड है उसे हम दस एम्पियर की MCB से कनेक्ट करेंगे। जैसा कि इन स्विच बोर्ड में ब्लैक और रेड कलर के वायर आकर कनेक्ट हुए हैं। और दोस्तों हमारे घर में जो MCB box होता है उस MCB box में भी इसी तरह के ब्लैक और रेड कलर के वायर होते हैं और उन ब्लैक और रेड कलर के वायर को हमें MCB पर कनेक्ट करना होता है। तो यहाँ पर भी हम जो रेड वाला वायर है उसको MCB पर कनेक्ट करेंगे। यहाँ पर जो हमने बड़ा वाला बोर्ड लिया है, जैसा कि बड़े वाले बोर्ड को हमने लाइटिंग बोर्ड माना है, तो उस लाइटिंग बोर्ड को हम दस एम्पियर की MCB से कनेक्ट करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने रेड वाले वायर को MCB में लगा दिया है और इसी बोर्ड का जो ब्लैक वाला वायर है उसको हम डायरेक्ट न्यूट्रल सप्लाई से कनेक्ट कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने न्यूट्रल वाले वायर के साथ इस बोर्ड के वायर को ट्विस्ट कर दिया है। अब इसी तरीके से जो हमारा पावर सॉकेट है, पावर सॉकेट वाले वायर को भी हम कनेक्ट कर लेंगे। पावर सॉकेट वाले वायर को हम सोलह एम्पियर की MCB के साथ कनेक्ट करेंगे। यहाँ पर हमने जो रेड वाला वायर लिया है उस रेड वाले वायर को हमें सोलह एम्पियर की MCB पर लगाना है।
यहाँ पर हमने सोलह एम्पियर की MCB पर वायर को कनेक्ट कर लिया है। अब इस बोर्ड के ब्लैक वाले वायर को हम इस MCB के ब्लैक वाले वायर के साथ जॉइंट कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑलरेडी दो वायर लगे हैं और हमने इस बोर्ड का वायर भी यहाँ पर लाकर कनेक्ट कर लिया है। दोस्तों ये जो वायर है यह न्यूट्रल वाला वायर है, इसलिए हमने इस न्यूट्रल वाले वायर को एक साथ कनेक्ट किया है। जैसा कि आपके MCB box में भी इसी तरीके से न्यूट्रल वाले वायर को कनेक्ट किया होगा। आप यदि अपने MCB box को खोलकर देखेंगे तो उसके अंदर भी इसी तरीके से वायर को ट्विस्ट किया हुआ होगा। तो दोस्तों इस तरीके से हम हमारे घर में MCB box से connection कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इस MCB box के अंदर एक सोलह एम्पियर की MCB और एक दस एम्पियर की MCB पर अभी भी वायर कनेक्ट नहीं किया हुआ है। तो दोस्तों यह जो वायरिंग हमने करी है यह केवल एक कमरे के लिए करी है। यदि हमारे घर में दो रूम हैं तो दोनों रूम को हम अलग अलग MCB से चला सकते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पर दो सोलह एम्पियर की MCB और दो दस एम्पियर की MCB ली है। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और दोस्तों जाते जाते इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है। तो thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much.